Hello students, तो आज हम एक experiment की मदद से समझेंगे कि weighing machine हमेशा normal reaction force को measure करता है. हमारे पास एक weighing machine है, एक glass of water है और एक small load है. तो चलिए experiment करके देखते हैं. तो इस weighing machine को मैंने on कर दिया है, अभी zero reading है. चलिए इस glass को इस पर रख कर देखते हैं. आप देख सकते हैं, इसकी reading आ रही है, 345 gram. अभी इसकी reading है 345 gram. चलिए इसमें इस load को फुरा डाल कर देखते हैं. जैसी मैंने इसमें load को डाला, आप देख सकते हैं, इस reading बढ़ गई है. इस load से मैंने force भी नहीं लगाया, ना इस load को मैंने इसके bottom में touch किया है. जैसी मैंने इस load को इस पानी में डुबोया है, hang किया हुआ है, फिर भी इसकी reading बढ़ गई. जैसी निकालूंगा reading फिर से घट जाएगी, जैसी डाला reading बढ़ गई. ऐसा इसलिए हुआ, क्योंकि ये weighing machine हमेशा normal reaction force को major करता है. इससे ये proof होता है.